Hello friends, आज के सीडियो demonstration में हम यह सिखने के लिए जा रहे हैं कि हम Windows 10 system के अंदर screen server को किस तरह से configure कर सकते हैं बस सबसे पहले जान लेते हैं कि screen server किया है Screen server explain करने से पहले मैं आपको एक simple example देता हूँ कि जिससे आपको यह exactly idea आ जाएगा कि screen server किया है हमने mobile के अंदर देखा है हमारे smartphone के अंदर कि जब भी हम smartphone को use नहीं कर रहे हैं मिन्स हमारा जो smartphone है वो inactive पड़ा है तो automatically कुछ seconds के बाद phone जो है वो lock हो जाता है कि जिससे कोई और user उसे access ना कर पाए और दूसरा यह भी है power saving के लिए वैसे ही windows computer के अंदर screen server भी यही काम करता है अगर आप अपने computer को access नहीं कर रहे हो तो several time के बाद यानि कि कुछ minutes या आप specific कर सकते हो time interval के उतनी in activity के बाद अगर computer ऐसे idle पड़ा हुआ है वहाँ पर कोई भी activity नहीं हो रही है तो मैं चाहता हूँ कि मेरा computer automatically जो screen है उसको lock कर दे और वो screen server mode के अंदर चला जाए जिससे जब next time मैं मेरे computer system को access करने के लिए जाओ तो computer मुझे मेरा username password पूछे एक आप ऐसा भी बोल सकते हो कि एक security के लिए है कि अगर आप अपने computer को ऐसे ही छोड के कहीं चले गए हो तो computer automatically थोड़े देर बाद जो है वो lock हो जाएगा जिससे कोई दूसरे user आपके computer को access ना कर पाए चलो देखते हैं हम Windows and system के अंदर screen server को किस तरह से configure कर सके है उसके लिए simply आपको desktop के ओपर free space यानि कि जहाँ पर कोई भी icons या folder available नहीं है वहाँ पर राइट क्लिक करना है और वहाँ से option select करना है personalized personalized option select करते ही settings मैंने open हो जाएगा जहाँ पर आपको जाना है lock screen के उपर जैसे आप lock screen के उपर click करोगे यहाँ पर नीचे की side पर scroll करते ही आपको एक options मिलेगा सबसे last में वह है screen saver settings आपको उसके उपर click करना है जैसे आप उसके उपर click करोगे एक और console open हो जाएगा जिसका नाम है screen saver settings यहाँ बस screen saver के अंदर by default option selected है वह है none सो मैं यहाँ से drop down menu पर click करके options देखते है कितने options available है तो हमारे पास है 3D text, blank, bubbles, mystify, photos अगर आप slide so set करना चाहते हो तो वह भी possible है और ribbons है हम इस demonstration के लिए use कर रहे है 3D text और यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है कि यह जो screen saver है वह exactly दिखेगा कैसा अगर आप अभी preview देखना चाहते हो तो उसके लिए आप यहाँ पर click कर सकते हो तो इस demonstration के लिए हम यहाँ पर रख देते है MPR tag और जो हमारा custom tag है वह हमने यहाँ पर specific कर दिया है आप अगर font change करना चाहते हो तो वह यहाँ से set कर सकते हो तो यहाँ से set कर सकते हो तो यहाँ से ले लेता है bold okay यहाँ से fast यह जो सारे choices है वह आप पर depend करती है कि आप वह choices को वह settings को किसरा से set करना चाहते हो यहाँ पर है rotation type जो है spin, seesaw, wobbles, tumble हम spin ही रखना चाहते है कुछ और भी options यहाँ पर available है surface style कैसी रहेगी solid color, texture, reflection but हम जो different options selected है हम उसे के साथ जा रहे है कि हम सिर्फ rotation चाहते है spin और size सबसे बड़ी largest होनी चाहिए और rotation speed medium होनी चाहिए click करते okay पे और अगर आप wait नहीं करना चाहते हो कि हमारा screen server कैसा दिखेगा तो simply आप यहाँ से click कर सकते हो preview button के उपर preview button आपको दिखाएगा कि आपका screen server exactly दिखेगा कैसा अब यहाँ पर है wait wait के अंदर आपको वो time set करना है कि जितने time की in activity के बाद जो आपका system है वो automatically screen server को display करें यह आपर depend होता है हम generally one minute तो use नहीं करेंगे हम उससे ज्यादा use करेंगे for example minimum three or five minute जैसा but इस demonstration के लिए मैं सिर्फ one minute ही रख रहा हूँ और most important options यहाँ पर है यह वाला on resume display log on screen याने की जैसे screen server apply हो जाता है और next time जब भी मैं मेरे computer को access करने के try करूँ वो मुझे मेरा username password पूछना चाहिए याने की screen server apply होती ही मेरा system lock हो जाना चाहिए इतना settings देने के बाद आपको simply click करना apply और ok button के उपर और यहां से इस console को close कर देना है अब आपको wait करना है एक minute के लिए और after one minute of in activity एक minute तक आपको system को access नहीं करना है उसके बाद automatically जो screen server है वो apply हो जाएगा तो wait करते हैं और जैसे आप यहां पर देख रहें कि जो screen server है वो successfully apply हो चुका है अब मैं यहां पर अपने mouse pointer को थोड़ा बहुत move करता हूँ और उसके बाद हमें हमारा login screen मिल जाएगा जहां पर आप swipe करोगे यानि कि वहां पर आप simply click करोगे तो आपको आपका username password पूछा जाएगा जो मैं यहां पर specific कर देता हूँ और उसके बाद हम अमारे system के अंदर login हो पाएंगे अगर आप screen saver को वापस remove करना चाहते हो तो उसके लिए भी steps काफी similar है personalized option select कर लीजिए settings menu के अंदर चले जाए यह lock screen के उपर यहां पर scroll करके चले जाए bottom end page यहां पर आपको मिलेगा screen saver settings और यहां से आपको इस check box को remove भी कर लेना है और screen saver के अंदर से drop down menu के options के help से आपको यहां से select कर लेना है none और फिर click करने apply और ok button के एक पर उसके बाद जो screen saver है वो वापस आपके system से remove हो जोएगा सो कुछ चीज तरह से हम Windows 10 system के अंदर screen saver को start कर सकते है और requirement के basis पे हम वापस उसको remove कर सकते है इस वीडियो demonstration के लिए नहीं thank you